जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer सिंह स्वागत करता हूँ फिर से आप सभी का आपके परिवार में। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं आज का जो प्रैक्टिस सेट हो जाएगा, ये मैग्नेट को हम लोग आज कंप्लीट करेंगे, है ना। Magnetism को देखेंगे और this is a very important topic for RRB. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अच्छा भला अमाउंट जो है <clears throat> RRB में पूछा जाएगा, ठीक है। तो बाकी सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को हिट कर लेंगे, जिससे मिल सकेगा नोटिफिकेशन सबसे पहले। दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए देखते हैं हम लोग क्या है, और ध्यान से देखिए और आपको याद हो जाएगा, यहीं से कंठस्थ हो जाएगा, है ना। आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ देखना है ध्यान से बस। पहला क्वेश्चन है, स्थायी चुंबकन किस स्थिति में किया जा सक किया जा सकता है, यानी कि हम स्थायी चुंबक एक्चुअली बनाते किससे हैं, है ना। देखिए तो स्थायी चुंबक आमतौर पे हम स्टील से बनाते हैं, ठीक है, और अस्थायी जो भी नर्म लोहा होगा उससे हम, और देखिए अगला क्वेश्चन है ही, अस्थायी चुंबक किससे बनाते हैं, तो जो भी नर्म लोहा होता है उससे हम अस्थायी चुंबक बनाते हैं, और स्थायी चुंबक स्टील से बनाते हैं, इस्पात से, है ना, जो हार्ड लोहा होता है। और बाकी आप जानते हैं अगर चुंबकत्व को ख़त्म करना हो तो आप हीट कर दीजिए उस चुंबक को, तो वो क्या हो जाएगा, उसके अंदर की चुंबकत्व गुण ख़त्म हो जाएगी। और यदि आवेशित करना है तो, तो घर्षण हम करते हैं, ठीक ना। बचपन में कुछ प्रैक्टिकल यदि आप किए होंगे, है ना। तो <clears throat> आगे देखते हैं हम लोग। और विद्युत चुंबक नर्म लोहे के बनाए जाते हैं क्यों? जो विद्युत चुंबक की बात हो रही है वो नर्म लोहे का बनाया जाता है, ऐसा क्यों होता है? और क्योंकि देखिए जो भी नर्म लोहा होता है ना, उसकी कैपेसिटी बहुत अधिक होती है। तो उसमें देखिए क्या है, चुंबकीय प्रवृत्ति तथा कम धारण शक्ति नहीं है। चुंबकीय प्रवृत्ति कम धारण शक्ति कम वाला में नहीं होगा, अधिक चुंबकीय प्रवृत्ति और अधिक धारण क्षमता, है ना, कम कुछ भी नहीं है, दोनों अधिक होता है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अधिक चुंबकीय और अधिक धारण क्षमता। तो ये याद रखेंगे, धारण क्षमता और चुंबकीय प्रवृत्तियाँ जो हैं दोनों की दोनों अधिक होंगी, ठीक ना। बस नॉर्मली आपको मैक्सिमम के लिए याद रखना है, इसलिए हम नरम लोहे को, नरम लोहे से विद्युत चुंबकीय विद्युत चुंबक बनाते हैं। यदि किसी चुंबक को दो भागों में विभक्त कर दिया जाए तो क्या होगा, फिर से नया चुंबक बन जाता है, सीधी सी बात है, उसका नॉर्थ और साउथ वहीं से विभाजित हो जाए हो जाता है। जैसे मान लीजिए आप इस टाइप का आप, आपके पास चुंबक है, है ना, तो जिसमें आप नॉर्थ साउथ जो भी हिस्सा आप और ले सकते हैं। मान लीजिए इसको आप नॉर्थ मान रहे हैं और ये साउथ है, आमतौर पर इधर ही हम लोग मानते हैं। और यहाँ पे आप इसको इससे क्या कर दिए, भंजित कर दिए, तोड़ दिए, तो फिर से क्या हो जाएगा, ये वाला हिस्सा साउथ हो जाएगा और ये वाला हिस्सा नॉर्थ हो जाएगा, ठीक है, वहाँ से फिर से चुंबक बन जाएगा, है ना। तो ये हमें ध्यान देना है। क्या कह रहा है इसमें, देखिए दोनों भाग पृथक पृथक चुंबक बन जाते हैं। हाँ बिल्कुल बन जाते हैं, अलग अलग चुंबक बन जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो कोई दो राय नहीं है।
किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है? तो उसके ध्रुवों पर होगी, सीधी सी बात है, उनके किनारों पर, है ना। तो दोनों किनारों पर बस, उसको करना नहीं है ना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दोनों किनारों पर, नॉर्थ और साउथ वाले पोल पर, है ना। किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होगी? तो मध्य में होता है, बिल्कुल सेंटर में, है ना। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मध्य में। बहुत इजी टॉपिक है, नॉर्मल टॉपिक है, कुछ इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बन सकते हैं उसको हम लोग कवर कर लेंगे। और इतना भी इजी नहीं है कि आप इसको इग्नोर कर दें, है ना। एक दो क्वेश्चन यहाँ से पुट आउट कर लिया जाएगा, तो पढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? हमें असत्य ढूंढना है। कह रहा है चुंबक के समान ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण होता है, समान ध्रुव हमेशा प्रतिकर्षित करते, सही बात है, लेकिन हमें गलत वाला आंसर करना है, ये सही बात है। चुंबक के विपरीत ध्रुवों के बीच आकर्षण होता है, ये भी सत्य वचन है। एक विलग ध्रुव का कोई अस्तित्व नहीं होता है, मतलब कोई एक अकेला और ध्रुव जो है उसका कोई अस्तित्व नहीं होता, ऐसा नहीं है, वो कोई ना कोई जो है अपना नेगेटिव पॉजिटिव ढूंढ लेता है। तो आ, हमें अभी असत्य ढूंढना है। किसी चुंबक के बीच आ, से तोड़ देने पर इसके दोनों ध्रुव अलग-अलग हो जाते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, फिर से वहाँ नॉर्थ साउथ बन जाता है जैसा अभी मैंने पहले दिखाया था, तो ये गलत है और यही हमारा आंसर होगा, है ना। अब इसमें क्या कह रहा था, जैसे मान लीजिए विलग ध्रुव, विलग ध्रुव का मतलब क्या है भाई, कैसा आप ध्रुव बनाओगे, वो कहीं से तोड़ोगे वहाँ से तुरंत दूसरा ध्रुव बन जाएगा, नॉर्थ है साउथ हो जाएगा, है ना, नॉर्थ है साउथ हो जाएगा, यहाँ से तोड़ दिए तो ये वाला नॉर्थ रहेगा, ये साउथ हो जाएगा, फिर यहाँ नॉर्थ बन जाएगा, तो आप इसको अलग कर ही नहीं सकते हैं, ज़रूर ध्रुव बन जाएगा, ठीक है ना। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है, तो देखिए चुंबकीय क्षेत्र को हम लोग जब मापते हैं तो गॉस में मापते हैं ना, गॉस में मापते हैं आमतौर पे, ठीक है। और फ्लक्स को वेबर में माप लेते हैं ना, चुंबकीय फ्लक्स को हम लोग वेबर में मापते हैं, तो इस तरीके से हमें याद रखना है। और चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स वेबर में मापते ही हैं, गॉस का चुंबकीय क्षेत्र में मापते हैं, ठीक है। और एक्चुअली देखिए जैसे बाकी हर्ट्ज वगैरह है तो फ्रिक्वेंसी मापते हैं, जैसे टेस्ला, टेस्ला आप जानते हैं कंपनी भी है, है ना, एलन मस्क की, तो फिलहाल उससे हमें मतलब नहीं है। ये क्या करता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को बताता है, है ना, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जैसे गॉस और टेस्ला, तो ये याद रखेंगे टेस्ला। निम्न में से कौन लोहा, लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है? अच्छा, लौह चुंबकीय नहीं है, जो मतलब लौह चुंबक ना हो, है ना। तो देखिए लोहा, निकिल, कोबाल्ट ये सब लौह चुंबकीय होंगे, लेकिन तांबा लौह चुंबकीय नहीं है, ठीक है। कॉपर क्या होगा, चुंबकीय गुण उसका नहीं होता है। तो लौह चुंबकीय आपको याद रखना है, मतलब जैसे लोहा चिप चुंबक में चिपकता है उस हिसाब किताब में, है ना। बाकी फेरस जानते हैं, फेरस ऑक्साइड जंग होता है ना, छब्बीस इसका एटॉमिक नंबर हो जाता है। बाकी निकिल है, कोबाल्ट है, ये दोनों पास पास में ही होते हैं, है ना। और जैसे अगर हम बात कर लें निकिल की, तो कोबाल्ट के बाद निकिल आता है, जैसे फेरस छब्बीस, फिर कोबाल्ट सत्ताईस, निकिल अट्ठाईस, है ना, इस तरीके से चलता रहता है। और उसी में आपका जो कॉपर हो जाता है वो उनतीस है, साथ साथ में लगातार सब रहते हैं। फिर उसका जिंक आ जाएगा, ठीक है, थर्टी नंबर पे। एटॉमिक नंबर मैं बात कर रहा था, वो भी ज़रूरी है आमतौर पर। निम्न में से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है? अनुचुंबकीय पदार्थ भी होते हैं, है ना। देखिए ये गैसेस की बात हो रही है, देखिए हाइड्रोजन अनुचुंबकीय पदार्थ नहीं है, नाइट्रोजन भी नहीं है, लोहा भी नहीं है, मतलब अनुचुंबकीय अनुचुंबकीय पदार्थ यानी कि चुंबकीय क्षेत्र कम हो जिसके अंदर, है ना। तो देखिए अनुचुंबकीय पदार्थ आपको हमेशा के लिए याद रख लेना, एक तो ऑक्सीजन होगा, दूसरा एल्यूमिनियम होगा, तीसरा सोडियम हो जाएगा, ठीक है, और ऑक्सीजन तो हम लोगों ने बात करी ही है, ठीक है ना। तो ये याद रखेंगे, इन तीनों को सदा के लिए याद रखिए, ठीक है। और आगे बढ़े हम लोग। लौह चुंबकीय पदार्थों के भीतर परमाणुओं के असंख्य अति सूक्ष्म संरचनाओं को, ये हम इसे आमतौर पर डोमेन कहते हैं, ठीक है ना। लौह चुंबकीय पदार्थों के बीच में बहुत सारी जो छोटी छोटी सूक्ष्म संरचनाएँ होती हैं उन्हें हम डोमेन कहते हैं। और एक डोमेन में देखिए क्वेश्चन भी है, एक डोमेन में और दस की घात अठारह से दस की घात इक्कीस और परमाणुओं की संख्या होती है एक्चुअली, ठीक ना। तो ये याद रखेंगे, डोमेन समझ गए हैं। अब देखिए ये कुछ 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 नई चीज़ें शायद आप लोगों को देखने को मिल रही होंगी, या हो सकता है रिवाइज आपका हो रहा होगा, तो इसलिए इम्पोर्टेंट तो रहेगा। अब क्या करा, स्थायी चुंबक जिस पदार्थ का बना होता है वह किसका होता है? तो स्थायी चुंबक आमतौर पे हम लोग क्या कह रहे थे, स्थायी चुंबक जब बनाएंगे तो स्टील का बनाएंगे, लेकिन यहाँ तो मामला उल्टा हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे जो है आपको बस इतना याद रखना, देखिए फेरामैग्नेटिक, फेरामैग्नेटिक मतलब लोहा, लोहा फे, फेरस की बात हो रही है, तो बस इतना ही याद रख लेना है। डाईमैग्नेटिक नहीं होगा, एंटी फेरामैग्नेटिक नहीं होगा, तो ये हो जाएगा फेरामैग्नेटिक, यानी कि लोहे से बना हुआ या स्टील से बना हुआ। लोहे से तो स्टील बनाएंगे, है ना, उसकी कठोरता को हाई कर देंगे, यानी कार्बन मिला देंगे या निकल मिला देंगे तो स्टील बन जाता है।
आगे कह रहा है मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? तो जब मुक्त रूप से हमेशा क्या होगा, इन लोगों का उत्तर दक्षिण बस तुरंत, क्योंकि नॉर्थ और साउथ वाला माहौल हो जाता है। तो हम अगर पृथ्वी की बात करें तो ये हमारा नॉर्थ पोल हो जाता है और ये साउथ पोल है, तो इसलिए क्या हो जाता है वो ऐसा आ जाता है, क्योंकि उसे पता है कि अगर यहाँ नॉर्थ है तो नॉर्थ वाला इधर तो रहेगा नहीं, इधर साउथ वाला आएगा और इधर नॉर्थ वाला आएगा, ठीक है। मतलब जो पॉजिटिव होगा पॉजिटिव की तरफ नहीं आएगा, दूसरी तरफ घूम जाएगा। तो इससे हम डायरेक्शन पता लगाते हैं, तो उत्तर दक्षिण दिशा ही इसमें हमें स्वतंत्र रूप में देखने को मिलता है, ठीक ना। अब आगे बात करेंगे हम लोग, चुंबकीय कंपास की सुई किस ओर इंगित करती है? तो चुंबकीय कंपास सुई किस ओर इंगित करेगी भाई? चुंबकीय उत्तर और चुंबकीय दक्षिण, है ना, यही तो बात हो रही थी अभी पहले भी, तो डायरेक्शन ही दिखाती है उत्तर और दक्षिण। अब हम बात करेंगे निम्न में से कौन सा एक अचुंबकीय पदार्थ है जो चुम जिसके अंदर चुंबकत्व का गुण नहीं है। तो देखिए इसमें देखिए कोबाल्ट, निकिल और लोहा होगा, लेकिन जो पीतल है, पीतल मिश्र धातु होगी तो पीतल नहीं है, है ना। पीतल क्या हो जाएगा, अचुंबकीय है। अचुंबकीय मतलब जो जिसमें जो चिपकता ना हो या चुंबक चुंबक में चिपकता ना हो, बस इतना याद रखिए। स्टील को चुंबकीय करना कठिन है, क्यों? क्योंकि इस इस हाँ अभी देखिए जब नर्म लोहे की बात हुई थी तो उसमें क्या था, अधिक धारण क्षमता थी ना, और प्रवृत्ति भी अधिक थी। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, स्टील क्योंकि इसमें कम होगा ना, स्टील को चुंबकित करना कठिन होता है, थोड़ा कठिन होता है। रीज़न क्या है? अब देखिए इसको भी आपको ध्यान रखना है कि इसका भी एक जो है अधिक धारण क्षमता होती है, प्रकृति लेकिन अधिक नहीं होती, ये याद रखेंगे, ठीक है, क्योंकि इसको थोड़ा सा मेहनत लगता है, उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मैग्नेट बन जाता है, ठीक है। तो अधिक धारण क्षमता की वजह से इसको थोड़ा कठिन हो जाता है। एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव ठहरता है, फिर से वही यार दक्षिण उत्तर दक्षिण, देखिए आरआरबी में आया हुआ है। निम्न में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? देखिए अनुचुंबकीय की बात हम लोगों ने की थी, तो लोहा नहीं होगा, हाइड्रोजन नहीं होगा, ऑक्सीजन होगा और नाइट्रोजन भी नहीं होगा, तो ऑक्सीजन एल्यूमिनियम है ना, और आ, हाँ ऑक्सीजन था और एल्यूमिनियम था और आपका सोडियम रहेगा, यही तीनों होते हैं। तो इसमें फिर से अगेन ऑक्सीजन ही ऑप्शन में दिया है, तो कोई बात नहीं है, तीन आपको याद रखना है, एल्यूमिनियम, सोडियम, एन है, ठीक है, और ये ऑक्सीजन तो है ही है। निम्न से कौन विद्युत चुंबकीय है? विद्युत चुंबकीय है मतलब विद्युत और मैं चुप उसको हम विद्युत चुंबकीय के रूप में इस्तेमाल में लाया जाता है। देखिए ये पीसीएस में पूछा हुआ है, है ना, Uttar Pradesh public service commission, commission में।
तो इसमें देखिए जो कॉपर होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि काफ़ी बेहतरीन जो है और विद्युत धारा का प्रवाह को प्रवाहित करता है, तो क्या हो जाएगा आपका तांबा हो जाएगा, ठीक है। तो ये विद्युत सॉरी विद्युत चुंबकीय मतलब निकिल, तांबा, फिर से अगेन तांबा, और आपका इसका मिश्र धातु जो आ, हमारा बनता है पीतल, ये मतलब अनुचुंबकीय रहेंगे। हाँ, ये विद्युत धारा को प्रवाहित करता है और सबसे बेहतर विद्युत धारा को प्रवाहित करती है चांदी, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। बाकी जो है कोबाल्ट और क्रोमियम ये सब जो है विद्युत धारा को सॉरी विद्युत चुंबक को मतलब प्रवाहित करती है ना, तो ये याद रखेंगे। तो अचुंबकीय कॉपर ही रहेगा, चुंबक जिसमें ना चिपके, और पीतल भी इसका जो मिश्र धातु है वो भी। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, नहीं तो थोड़ा सा ही डाइवर्जन हो जाएगा। चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच कोण होता है। तो जो चुंबकीय याम्योत्तर होता है, याम्योत्तर और उसका जो आपका क्या बोलते हैं भौगोलिक याम्योत्तर का जो डायरेक्शन होता है वो कैसा होता है, तो चुंबकीय दिक्पात होता है, ठीक है, आघूर्ण नहीं होता, नति नहीं होता है। चुंबकीय नति मतलब कोण दिखाते हैं, ठीक है ना। अगर चुंबकीय नति की बात कर लें या नमन की बात कर लें तो ये भूमध्य रेखा पर या विषुवत रेखा पर जीरो और डिग्री होता है और 90 डिग्री होता है पोल पोल्स पर, है ना, ध्रुवों पर। तो ये आगे देखते हैं, शायद मिले भी। निम्न में से कौन सा धातु चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता है? तो लोहा, निकिल, कोबाल्ट, एल्यूमिनियम। देखिए ये तीनों, ये तीनों फिर से क्या होंगे, आकर्षित होंगे, लेकिन एल्यूमिनियम नहीं होगा, ठीक ना। निम्न में से कौन अप्रतिचुंबकीय है, है ना, डायमैग्नेटिक है। तो प्रतिचुंबकीय लोहा, बिस्मथ, निकिल, कोबाल्ट। देखिए बार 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 वही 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 जो है ऑप्शन दे रहा है, तो इसलिए आपका आसान हो जा रहा है। देखिए बिस्मथ नहीं होगा, बाकी निकिल, कोबाल्ट ये तो सब होते हैं ना। और मुख्यतः ये तीन चार जो है चुंबकीय पदार्थ होते हैं। एक शक्तिशाली चुंबक क्या करता है, सब पदार्थों को आकर्षित कर लेता है। और आगे क्या है, केवल लोहे एवं उसकी मिश्र धातुओं को आकर्षित करता है, केवल लोहा एवं उसकी मिश्र धातुओं को आकर्षित करता है, किंतु प्रतिकर्षित नहीं करता है, है ना, किंतु किसी को प्रतिकर्षित नहीं करता है। तो ये थोड़ा सा जो है इसकी जो है पूर्ण बात को बताने की कोशिश कर रहा है। जो शक्तिशाली चुंबक होगा केवल लोहा और उसकी मिश्र धातुओं को आकर्षित करेगा, लेकिन साथ साथ में किसी और को प्रतिकर्षित भी नहीं करेगा। तो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा सी।
सब पदार्थ में नहीं जाएंगे आप लोग। मुक्त रूप से अपने गुरुत्व केंद्र पर आलंबित चुंबकीय सुई क्षैतिज के साथ जो कोण बनाती है। अब देखिए यहाँ पे वही बात आ गई नमन कोण वाली, है ना। मुक्त रूप से अपने गुरुत्व केंद्र पर आलंबित चुंबकीय सुई क्षैतिज के साथ जो भी कोण बनाया जाता है उसे हम नमन कोण कहते हैं या नति कोण कहते हैं। किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकी किया जा सकता है हथौड़ों से पीट करके भी और गर्म करके भी, तो दोनों सही है। Correct answer is both is the correct answer. विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया, तो विद्युत धारा का देखिए आरआरबी में ही आया है। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया किसके द्वारा? हेनरी द्वारा, ओर्स्टेड द्वारा, फैराडे द्वारा, वोल्टा द्वारा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ओर्स्टेड द्वारा जो है सबसे पहले विद्युत चुंबकीय प्रभाव को देखा गया, अवलोकित किया गया, ठीक है ना। और जाकि अगर हेनरी की बात करें, हेनरी कुछ आपको लग रहा होगा, माइकल फैराडे और वोल्टा तो जानते हैं ना। ये जो देखिए वोल्टा तो मतलब विद्युत बोल्ट वगैरह जो है इनके नाम से ही आता है। माइकल फैराडे तो हम लोग जानते हैं, पंखा वगैरह। लेकिन अगर हम बात करें हेनरी, तो ये रेडियोधर्मिता से संबंधित है और नाइनटी, नाइनटीन हंड्रेड एंड थ्री को इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया था, है ना। तो बेकुलर हेनरी इनका पूर्ण नाम हो जाता है, याद रखेंगे। अब आप कहेंगे रेडियोधर्मिता, रेडियोधर्मिता के मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी इन दोनों को भी मिला था, लेकिन इससे रिलेट करके हेनरी को भी नोबेल प्राइज़ दिया गया है, ठीक है ना। तो ये याद रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ध्रुवों पर नमन कोण, अभी बात हो रही थी ध्रुवों पर नमन कोण क्या होगा, 90 डिग्री, और हाँ समांतर रेखा विषुवत रेखा पर जीरो, और उसी के आसपास में जैसा वो आगे पीछे आप बढ़ते रहेंगे। जैसे ये होता है हमारा, ये हो गई पृथ्वी, है ना, ये पोल हो गए दोनों, और ये हमारा भूमध्य रेखा है जिसको बीच बीचों बीच से आधा आधा काट देता है, इसे विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, जीरो अक्षांश रेखा, बहुत सारे नाम से जाना जाता है ये। तो यहाँ पे जो है जीरो डिग्री कोण होता है, लेकिन ये जो है पोल इस पे 90 डिग्री और यहाँ पे 90 डिग्री नत्ति कोण या नमन कोण होता है, है ना। तो ये याद रखेंगे। मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण कितना बनाएगा, ये जो है काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबकी और चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ 18 डिग्री का कोण बनाता है, ये हमें याद रखना है, 18 डिग्री का, 18 डिग्री का। याद करने का तरीका ये भी, अगर ऐसे ही मान लीजिए ये 180 अंश का कोण है, है ना, तो 180 अंश का कोण है तो उसमें से एक जीरो मिटा दीजिए, बस ध्यान रखने के लिए, है ना, तो क्योंकि इसमें आपको बस याद होना चाहिए। एक स्थिर चुंबकी हमेशा दर्शाती है, एक स्थिर चुंबकी हमेशा क्या दर्शाएगी भाई, दिशा ही और क्या, उत्तर को उत्तर और दक्षिण को दक्षिण, गलत नहीं दिखाएगी बस फ्लक्स। लेकिन यहाँ से स्थिर चुंबक याद रखेंगे, मतलब सही बात बताती है, ये कहने का तात्पर्य है। आरआरबी में आया हुआ है तो रेलवे के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ग्रुप डी हो जिसमें सबसे ज़्यादा अमाउंट में पूछा जाएगा या बाकी सभी एग्जाम हो। फ्लक्स घनता और चुंबकीय क्षेत्र की क्षमता का अनुपात किसी माध्यम में हो, अ, किसी माध्यम में होता है, कैसा है ना, उसका क्या, यानी फ्लक्स घनता को हम लोग, अ, फ्लक्स घनता और चुंबकीय क्षेत्र की क्षमता का हम आमतौर पर किसी माध्यम में जो उसका पारगम्यता होता है वो ग्रहणशीलता नहीं होगा, चुंबकीय घनता नहीं होगा, क्योंकि वो फ्लक्स घनता बोल दिया है। तो यहाँ पे पारगम्यता आप याद रखेंगे, बस ध्यान रखिए इसको। ये भी देखिए आरआरबी में ही आया हुआ है। वह क्रिया जिसके द्वारा धातु को अचुंबकीय बनाया जा सकता है, तो डी मैग्नेटाइजेशन, नाम से ही लग रहा है कि कुछ करना नहीं है आपको, है ना। मैग्नेटाइजेशन करना चुंबकीय किया जाता है ना। चुंबकित करने के लिए, आवेशित करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, जैसे आप घर्षण करते हैं आमतौर पे, है ना, घर्षण करके भी किया जा सकता है। बाकी फ्लेमिंग के जो व्यावसायिक तरीके हैं वो उसकी बात छोड़िए। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम में कौन सी उंगली वर्तमान दिशा को दर्शाती है? फ्लेमिंग का दाएँ, दाएँ हाथ बाएँ हाथ वाला आप देखे होंगे तो, और ये पहले टेंथ क्लास में हुआ करता था, है ना। तो वैसे उंगली एक अंगूठा ऊपर हो, होता, होता था और इस टाइप का बना होता था, है ना। अब चलिए बनाऊँगा नहीं, कोई फ़ायदा नहीं है, बना पाऊँगा नहीं। हाँ, क्या था, कौन सी उंगली वर्तमान दिशा को दिखाती है? तो वर्तमान दिशा को दिखाने का जो काम करती है, अ, फ्लेमिंग का, अ, जो बाएँ हाथ का नियम है, उसमें जो बीच वाली उंगली होती है, आप देखेंगे थोड़ी सी ऐसे नीचे की ओर मुड़ी होती है ना, तो वो क्या करती है, अ, अ, वर्तमान दिशा को, अ, वर्तमान समय को दर्शाती है, ठीक है ना, वर्तमान, अ, दिशा को दर्शाती है, ये याद रखेंगे बस। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम दिशा बताते हैं, फिर से उसी की बात कर रहा है। तो, तो वो क्या करते हैं, विद्युत चालक में बल की दिशा जब च-, अ, चालक चुंबकीय क्षेत्र में है तब, तो आमतौर पे हम बस इतना याद रखना है, विद्युत चाल-, चालक में बल की दिशा, ठीक है। बाकी देखिए विद्युत चालक में बल की दिशा है ही नहीं, तो बस डायरेक्ट यही आंसर हो गया। हाँ, ये एक कंडीशन कर दिया गया है जब च-, अ, चालक चुंबकीय क्षेत्र में है तब। कौन सा असत्य है, हमें असत्य चुनना है। कह रहा है किसी चुंबक के आसपास चुंबकीय क्षेत्र होता है, तो ये तो ऑब्वियस सी सीधी सी बात है, होगा, तो ये हमारा सही है, लेकिन हमें असत्य चुनना है। विद्युत चुंबकीय प्रभाव की खोज का श्रेय आर्स्टेड को जाता है, ये भी सत्य है, अभी थोड़ी देर पहले भी देख के आए थे। यदि कंपास को चुंबक के निकट रखा जाए तो उत्तर दक्षिण दिशा में न रुककर किसी विशेष दिशा में व्यवस्थित हो जाता है।
ये हमेशा ध्यान रखेंगे। यदि कंपास चुंबक के निकट रखा जाए तो वह उत्तर दक्षिण दिशा में न रुक करके किसी विशेष दिशा में व्यवस्थित हो जाता है। कारण, कारण यह है क्योंकि वो नॉर्थ और साउथ पोल के आ, कारण जो है इधर उधर होने की कोशिश कर रहा होगा, कहीं आप चुंबक इधर या इधर कर दिए हैं तो वो इधर उधर डाइवर्ट हो जाएगा। तो ये भी सही है। किसी विद्युत धारा के आसपास चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं होता है। विद्युत विद्युत धारा के आसपास चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं होगा तो फिर आपका पंखा, मोटर कुछ नहीं चलेगा, है ना। तो यही गलत है, इसलिए यही आंसर है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का उपयोग निम्न में से किसको बनाने में किया जाता है? तो प्रेरण की बात कर रहा है और हमें किसको बनाना होता है, तो जनरेटर को बनाना होता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की बात करता है तो जनरेटर ही तो बनाते हैं, है ना। ये याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है। यहाँ पे जो है आप यहाँ और इसमें दोनों में जो है बहुत जल्दी कंफ्यूज होने की यहाँ पे पूरी पूरी चांसेस हैं। तो जो प्रेरण की बात होगी वो जनरेटर की बस। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों का अच्छा हो गया जनरेटर। उसके बाद हम बात करेंगे डायनमो का कार्य सिद्धांत निम्न में से किसके किससे संबंधित है। तो डायनमो आमतौर पे क्या करता है, डायनमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है ना। जैसे आपका और तापीय विद्युत केंद्र होते हैं या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स जो भी होते हैं, वहाँ पे टरबाइन के माध्यम से डायनमो को घुमाया जाता है ना। और यही जनरेटर में भी होता है, डायनमो ही होता है उसमें भी लगा, और वो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा मतलब जो यंत्र से है ना, मशीनी एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो भाई और मोटर क्या करता है, मोटर विद्युत एनर्जी को, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, तभी पानी वानी हम लोग या बाकी पंखा वगैरह सब चलता है ना। अब देखिए ध्वनि ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, फिलहाल यांत्रिक ऊर्जा में तो ध्वनि ऊर्जा नहीं होती है कुछ, लेकिन हाँ ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने का काम माइक करते हैं। माइक जो हम माइक लगाते हैं ना, माइक्रोफोन्स, और विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, तो ये तो हम लोग हो ही गया था, मोटर वगैरह है ना, मोटर सही करते हैं। और विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, तो विद्युत साउंड जो हमारा होता है स्पीकर है ना, तो वो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। कंफ्यूज तो नहीं हो गए ऐसे? नहीं, कंफ्यूज नहीं होंगे आप, मुझे उम्मीद है। हाँ, डायनमो यानी कि विद्युत जनरेटर के कार्य का सिद्धांत क्या है, अभी वही हम लोग बात कर रहे थे तो, लेकिन हाँ उसमें पूछ रहा है कि इसका कॉन्सेप्ट क्या है, तो क्या हो जाता है, तो इसका विद्युत चुंबकीय प्रभाव ही होता है, तभी डायनमो जो है काम करता है, है ना। यानी नॉर्थ से साउथ होना, ऐसे ऐसे देखेंगे आप उसमें बनाया जाता है तो।
उसमें कॉपर वगैरह से वायरिंग करते हैं तो वो सब वही सिचुएशन होता है। विद्युत मोटर निम्न सिद्धांत के अनुसार काम करता है, तो विद्युत मोटर किसके सिद्धांत पे काम करेगा? तो माइकल फैराडे, सीधी सी बात है, माइकल फैराडे के और नियम पर ये काम करता है। ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए निम्न में से पदार्थों में से कौन सा अधिक उपयुक्त होता है? तो उसमें हम कौन सा पदार्थ डाल लेते हैं? जब हम कोई भी ट्रांसफार्मर के क्रोड यानी कि केंद्र की चीज़ बनाते हैं तो नर्म लोहा लगाते हैं, है ना। और ट्रांसफार्मर आमतौर पर विद्युत में हम नर्म लोहा का इस्तेमाल करते हैं, पहले भी हम लोग बात किए थे। ट्रांसफार्मर के क्रोड और जो होते हैं, ट्रांसफार्मर का जो काम होता है वो आमतौर पे एसी से एसी में ही रखता है, है ना, एसी से एसी में ही कन्वर्ट करता है, लेकिन एसी से डीसी में नहीं जाता। लेकिन ये क्या लो को हाई या हाई को लो यानी कि नॉर्मल करने की कोशिश करता है, है ना। ट्रांसफार्मर का सिद्धांत आधारित है, तो इनका भी सिद्धांत हम देखेंगे तो किस पे है, तो चुंबकीय प्रेरण पे ये भी हो जाएगा, है ना। तो चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर ये भी काम करता है ट्रांसफार्मर। और ट्रांसफार्मर क्या होता है, देखिए आ ही गया लग रहा है क्वेश्चन, हाँ आ गया। अब हमें या, याद रखना है कि यहाँ पे एसी से एसी में ही रखना है, डीसी उसी में जाना नहीं है। तो सीधी सी बात, ये दोनों तो ऐसे ही नेगलेक्ट हो गए। हाँ ये देखिए बी, एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त होता है, तो बात वही है। Correct answer is the B option. Lenz का नियम हम देखते हैं। लेंज का नियम कह रहा है, हाँ लेंज का नियम डायरेक्ट याद रखिए, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत होता है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कह लेते हैं ना। अच्छा, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के मामले में अगर हम बात करें तो ये कहा गया है कि ना तो ऊर्जा को बना सकते हैं और ना ही, या एक सीधा सा कॉन्सेप्ट ये है कि द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत अगर समझ गए तो बात वही है ना। तो द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत लैवासी जी ने दिया था, जो केमिस्ट्री के जनक कहे जाते हैं। उन्होंने कहा था कि देखिए किसी भी वस्तु को या किसी भी आ, हाँ वस्तु ही मान लीजिए यहाँ पे, किसी भी वस्तु को ना तो बनाया जा सकता है और ना ही ख़त्म किया जा सकता है, रूप परिवर्तन कर सकते हैं। तो वही इसका भी लेंज का भी नियम या कॉन्सेप्ट है। बाकी रॉकेट वगैरह जो प्रक्षेपित होते समय संरक्षण के सिद्धांत पर ही होते हैं, जिसे हम कह सकते हैं न्यूटन का गति विषयक तृतीय नियम, है ना। द्रव्यमान और ऊर्जा संरक्षण E is equal to M C square से संबंधित हो जाता है आमतौर पे। आइजैक न्यूटन का कॉन्सेप्ट था। यदि किसी विद्युत किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव क्या कहलाएगा? ये क्वेश्चन काफ़ी बेहतरीन और अच्छा सा क्वेश्चन है। तो ये याद रखेंगे कि आपको यहाँ पे यादृच्छिक या ध्रुव, ये देखिए ऑप्शन आपके पास आएंगे तो आप कहेंगे कि हाँ कुछ शायद इसी में से हो, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। इसका होता है परिणामी ध्रुव, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। देखिए यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव होगा तो तीसरा ध्रुव मतलब वो परिणामी ध्रुव होगा, है ना, विखंडित कर दिए या कुछ ऐसा तब।
पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में विस्तृत है? तो कहाँ होगा भाई, उत्तर से दक्षिण दिशा में होगा, सीधी सी बात है, इसमें कोई नॉर्थ से साउथ में ही तो होगा और कुछ थोड़ी होगा कि हाँ। उससे पता है भूमध्य रेखा पे बहुत कम चुंबकीय, चुंबक का तो होता है ना। लोहा का क्यूरी तापमान क्या होता है? ये भी काफ़ी प्यारा सा क्वेश्चन है। सात सौ, हाँ, सात सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस लोहा का क्यूरी तापमान हो जाएगा, इसको भी आप रट लीजिए। चुंबक निम्नलिखित ग्रह उपकरण में, इस, इसमें थोड़ा सा हम लोग फास्ट चलने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मैं कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, है ना। और अब मुझे लगता है ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं है, और लेकिन ठीक है, आप अपने हिसाब से कमेंट करेंगे, है ना। चुंबक निम्नलिखित, निम्नलिखित ग्रह उपकरणों में किसका आवश्यक भाग है? ग्रह उपकरणों में तो चुंबक हर जगह आमतौर पे, जैसे ये है बुलाने की घड़ी है ना, कॉलिंग, मतलब घंटी जो बेल होती है बजाते हैं, तो वो भी उसमें भी हम चुंबकत्व का ही इस्तेमाल करते हैं। पंखा में तो हम जानते ही जानते हैं, और धुलाई मशीन में भी मोटर ही तो चलता है। तो सीधी सी बात है, मोटर का कॉन्सेप्ट तो चुंबकत्व की बात है, तो correct answer is the A B C and D, sorry B C, तो अर्थात सभी। वन डी में आया था। हाँ, विषुवत रेखा पर नति या आ, अभी हम लोग नमन कोण की बात कर रहे थे तो वहाँ पे हम लोग पोल पे देखे थे तो 90 डिग्री था, लेकिन जब विषुवत की बात करेगा, भूमध्य रेखा की बात करेगा, तो correct answer is the zero degree, है ना। तो हम लोगों ने बात की थी कि, कि क्या होता है ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तथा क्षेत्र दिशा के मध्य का जो बीच का कोण होता है, क्षेत्र दिशा के मध्य जो बीच का कोण होता है उसको ये प्रदर्शित करता है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएँ होनी चाहिए। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएँ कैसी होनी चाहिए? अभिसारी, अपसारी, एक दूसरे के समांतर या प्रतिच्छेद करने वाली। तो एक दूसरे के हम समांतर रखेंगे, है ना, ऐसे नहीं तो माहौल बिगड़ जाएगा, है ना। और दिक् सूचक का प्रयोग किसका पता लगाने के लिए नहीं किया जाता है? नहीं किया जाता है, यहाँ पे नहीं बात बोल दिया तो थोड़ा सा सावधान होकर ध्यान देंगे। तो दिक् सूचक का प्रयोग किसके लिए? देखिए दिक् सूचक मतलब उत्तर दक्षिण दिशा जांच करते ही हैं, चुंबकीय ध्रुवता को ही जांच करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की जांच करते हैं, लेकिन चुंबक की शक्ति थोड़ी हम पता लगाते हैं, है ना। दिक् सूचक मतलब हम डायरेक्शन को ही चेक कर रहे होते हैं ना, तो इसमें सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, लेकिन चुंबक की शक्ति की बात नहीं होती इसमें। दंड चुंबक के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो दंड, किसी दंड चुंबक के उत्तरी ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य इसके दक्षिणी ध्रुव के ध्रुव प्राबल्य की अपेक्षा अधिक होता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हमें सही कथन चुनना है तो ये तो गलत हो ही गया है। जब किसी दंड चुंबक को उसके अक्ष के अनुलंब काटा जाता है तो उसके उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव अलग हो जाते हैं। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, फिर से दक्षिण और उत्तरी आपस में फिर बन जाते हैं ना, हम लोग पहले भी समझ गए हैं, तो अलग होने का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है, फिर वहाँ से वो बदल जाता है, नॉर्थ और साउथ फिर से अलग अलग हो जाते हैं। हाँ, किसी चुम किसी दंड चुंबक को उसके अक्ष के अनुलंब काटा जाता है तो नए दंड चुंबक बन जाते हैं, तो यही बात तो हम लोग पहले से भी कह रहे हैं, तो correct answer is the C. बाकी क्या है, किसी दंड चुंबक के ध्रुव परिणाम में असमान और प्रकृति में विपरीत होते हैं, नहीं ऐसा नहीं होता है। सीडीएस में आया भाई क्वेश्चन ठीक भी है, लेकिन इतना ज़्यादा कुछ ठीक भी नहीं है, बस ठीक है। किसी दंड चुंबक के ध्रुव परिणाम में परिमाण में असमान, तो ध्रुव चुंबक परिमा-, परिमाण में असमान और प्रकृति में विपरीत होते हैं, तो ये थोड़ा सा उचित नहीं है, ठीक है, क्योंकि दंड चुंबक की बात हम लोग और किए थे तो उसमें अलग ही सिचुएशन है। और तो फिर फिलहाल हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर सी। और अच्छा, और कुछ नहीं है बस। तो ये वीडियो यहीं समाप्त हुआ। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहेगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे विजिट करिए और आगे कंटिन्यू मिलते रहेंगे हम लोग। और साइंस कंप्लीट एकदम से कंप्लीट होने के बाद बाकी जीएस के भी अन्य पोर्शंस जैसे कंप्यूटर या बाकी चीज़ों को भी हम लोग कंप्लीट, कंप्लीट करेंगे। तो आपको बस ज़्यादा से ज़्यादा याद कराने की कोशिश रहेगी, है ना, मेरी तरफ से। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।